रेड रूट लगा के वैक्सीनेशन जिसे बोलते हैं वैक्सीनेशन इसकी रोग प्रतिरोधक क्षमता देखने खातर। दुगनी ले चार गुनी डोज डाल गए इसमें को हाँ रेड रूट आ गया इसमें। किसान के खेत में कहाँ चला गया? क्यों नहीं आ रहा खेत में?
खेत दिखाओ ना कोई, पंजाब में कोई खेत दिखा दो या यहाँ दिखाओ कि भाई ये देखो रेड रोड के कारण ये
किसान के यहाँ दिखाओ हाँ जी। नहीं, ग्यारह ज़ीरो पंद्रह की बता रहा जी मैं तो भाई जी, उसकी भी वैरायटी वो भी शानदार है, ये भी गजबी वैरायटी से बोल दे।
मैंने मैं तो रोहित भाई, ज़बरदस्त चीज़ है।
परबल वैरायटी और किसान हित की है। भाई जी बताओ, जैविक में पॉसिबल है कि नहीं है?
बिल्कुल है जी, क्यों नहीं है?
क्योंकि रोग तो नहीं है इसमें टॉप बोरर है।
इसमें रोग नहीं है खाद भी कम।
नमस्कार किसान भाइयों, tech Kisan farming Rathore channel, YouTube channel और फेसबुक पेज आप दोनों का स्वागत है। तो आज हम अपने प्रिय भाई मनोज राजपूत जी के यहाँ पे पधारे हैं, जो कि एक यूट्यूब से हैं। और भाई जी खाद दवा स्पेशलिस्ट हैं पहले से ही। सबसे शानदार रिव्यू, बड़ी से बड़ी कंपनी, छोटी से छोटी, सबका रिव्यू बड़ा शानदार देते हैं। तो भाई जी से एक बार परिचय करा लें, दुआ सलाम कर लें, उसके बाद आगे बढ़ेंगे। भाई जी नमस्कार, कैसे हो भाई जी?
नमस्कार रोहित भाई, ठीक ठाक।
एक बार बुलंद आवाज़ में परिचय करा दो अच्छे से अपना।
हाँ नाम मनोज राजपूत, गांव बड़ौदा, जिला मुजफ्फरनगर।
जिला मुजफ्फरनगर, यूट्यूब चैनल भी भाई का इसी नाम से। तो भाई जी कौन सी वैरायटी दिखा रहे हो आज आप?
ये पी बी पचानवे है रोहित भाई।
C O P B ninety five.
हाँ जिसके बारे में किसानों के अंदर बहुत उत्सुकता है कि भाई हम भी बुआई कर ले या ना कर ले, अच्छी रहेगी या कैसी रहेगी, तो थोड़ा सा इसके बारे में हम बताने की कोशिश करेंगे कि भाई चाहे कुछ भी कह रहा हो कोई, रिकवरी बहुत अच्छी है इसमें और कोई रोग नहीं है, बहुत कम देख रेख में होने वाली वैरायटी है जी।
हाँ जी। हम्म। हम्म। बहुत कम देख रहे हैं मैं, इस तरह की दवा नहीं खाती जिस तरह की ये रोग रखे अड़तीस पड़तीस और भी है।
हाँ नहीं, फिलहाल मैं आपको सच बताऊं, जो मैंने आ, अपनी आंखों से देखी है सारी वैरायटियाँ, उन सब में बेहतर प्रदर्शन इसी का लगा मुझे तो सबसे बेहतर,
जी। ये वैरायटी लगी आपने, चलेगी।
ज़बरदस्त चलनी चाहिए जी।
और तो कोई एक कमाल की बात है भाई जी, पंजाब में पास वैरायटी है और यहाँ तो क्या लोगों को रिजेक्ट होगी, है नहीं कमाल की साइज है तो हमारे देश की।
हाँ हाँ, बस यही तो जो है कलाकारी तो यही है और क्या है, इसी बात के पैसे संस्थान में।
इसी बात के पैसे वह संस्थान फिर कहीं खतर बैठे हैं। तो कुल मिला के वैरायटी बड़ी अच्छी लगी। ये कब की बात थी बताओ?
हाँ ये मार्च के लास्ट में हुई थी अप्रैल।
लास्ट अप्रैल ही मान लो, बस अप्रैल ही आ गया। और उस टाइम की परफॉर्मेंस है। अब देखो घोड़ा पत्ती वगैरह सारी चीजें आपको दिखाऊंगा। थोड़ा अंदर चलते हैं भाई जी, जब बात करेंगे थोड़ा दिखा दो इसे।
चलो आ जाओ रोहित।
चलो भाई अब दिखाते हैं आपको।
रोहित भाई, ये वैरायटी जब मैंने लगाई उसके बाद मैंने ये सोच के लगाई थी कि भाई इसको बिल्कुल जो है वैसे ही रखना नॉर्मल उस पर, और बहुत बढ़िया मुझे लगा, कोई दिक्कत परेशानी इसमें ज़रा सी नहीं आई।
हम्म। हाँ जी। जी। जी।
और जब मैं लाया था हर गन्ना इसका तीन किलो का था, हर गन्ना मेरे यहाँ हर गन्ना तीन किलो का क्यों नहीं हुआ, अड़तालीस इंच पे बताऊँ आपको मैं।
जी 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 जी।
जिस दिन मैंने बुआई करी ट्रैक्टर ख़राब हो गया, उसका जो खूड़ निकालने वाला यंत्र था वो नीचे नहीं जा पा रहा था, तो हमने बिल्कुल लाइन सी खींची, ऊपर ही बीज पड़ा था बिल्कुल।
हम्म। हाँ जी। जी। हाँ। भाई जी यही समस्या से मेरे साथ में हुई थी,
तो क्या हुआ, इसकी जड़ सही से नहीं फैली।
बट
मैं आपको बताऊं, अगर गन्ने की मोटाई चाहिए तो गहरी जुताई और गहरी ही बुआई होनी चाहिए।
बिल्कुल, पर थोड़ा हाँ जी, नहीं मट्टी चढ़नी चाहिए निश्चित तौर पे।
और मट्टी भी नहीं चढ़ाई हमने इस पर, नहीं छोड़ रखा।
सोचने वाली बात भाई जी, मैं भी बोलता हूँ इस चीज़ में, आप टेक्निकल आदमी ज़्यादा हो फिर भी बताऊँ, ये पोरी जितनी दबती है, एक पोरी दबगी, आप बताओ बताओ, समझा दो और।
हाँ। हाँ।
एक पोरी दबाओगे तो एक जड़ बनेगी।
देखो ये है, मैं आपको बता रहा, अगर मान लीजिए इसकी ये जड़ है, ये ये वाली जड़, अगर ये जड़ इसकी प्रॉपर एक पोरी की जड़ नीचे दबगी ना तो गन्ने की मोटाई होने से कोई नहीं रोक सकता, क्योंकि यहाँ से नीचे से तो भोजन पौधा ले ही रहा, ये जड़ फैलेंगी और ये बहुत ही बढ़िया पोषण पौधे को देंगी, डबल खाना खुराक हो जाती है पौधे के लिए।
हाँ जी हाँ जी हाँ जी हाँ जी हाँ जी। हम्म पौधे को देंगे। करीब करीब ये मान लो दो जड़ दब रही है।
हाँ।
अगर तीन जड़ दबी होती करीब करीब मट्टी अच्छे से होती है, ट्रंच वगैरह में होता तो पोषण वगैरह भी पौधे को और ज़्यादा मिलता।
हाँ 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 हाँ। ये जड़ दबी हुई भी नहीं है रोहित भाई, ये तो वैसे ही मैंने एक एक लाइन फावड़े तक कर दी थी और सारा ऐसे ही पड़ा है, सारा ऐसे ही पड़ा।
हाँ जी। अच्छा नहीं, और मट्टी दे रखी। अच्छा देख रहे अच्छा भाइयों, गन्ना देखो, पहले गन्ना दिखाऊँ, फिर बढ़ते हैं आगे।
हाँ हाँ।
ये देखो C O P B ninety five original seed जिसे बोलते हैं। शानदार मोटे मोटे लट। और हमने भी चीर फाड़ करके इसकी देखी थी, कल कुछ में भी रेड रोड ना बता दें। तो भारी चीर फाड़ में तो बिल्कुल राजीनामा लिगड़ा जी, बिल्कुल बहुत बढ़िया गन्ना बन गया रहा। और गोड़ा भी फ़र्स्ट क्लास साथ में लगेगा, जो चारे की समस्या थी ना, वो भी अच्छे से सोल हम्म
बस चारे की कोई समस्या नहीं, रोग की कोई समस्या नहीं, चीनी की कोई समस्या नहीं, और जमाव की इतना बेहतरीन जमाव, दो दिन पुराना बीज बोया उसके बावजूद भी ढाई तीन क्विंटल बीज कुल था, दो बीघे बो दिया हमने, एक एक डेढ़ डेढ़ फुट पैसे।
हम्म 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 हम्म
तो इसमें किसी भी प्रकार की कोई समस्या नहीं है, ना मील के लिए ना किसान के लिए।
हम्म। इसमें चीनी पड़ता भी अच्छा है, जहाँ तक इसे ग्राफ वगैरह देखा है ना, इसका डायग्राम हमने देखा है सर, मैंने तो देखा है सारी चीज़ें, आपने भी देखा है ज़रूर, आपके पास भी है।
बिल्कुल बिल्कुल हाँ बिल्कुल है।
ये बोर्ड भी इसकी अच्छी निकलती है, पेडी भी अच्छी निकलती है, रोग प्रतिरोधक क्षमता रेड रूट के बारे में मध्यम अड़तीस है और मध्यम ही ये है, फर्क तो कहीं भी नहीं आ रहा है इसमें।
पेडी भी अच्छी निकलेगी। हाँ
और चीनी पड़ता अच्छा है, पेडी अच्छी हो रही है, और सबसे बड़ी बात अड़तीस में ऐसा गोड़ा तो कभी भी नहीं आया जैसे इसमें, झूठ तो नहीं कह रहा भाई जी?
नहीं है, नहीं है, नहीं है।
तो लगा कुछ?
मैं आपको बताऊं, अगर सही से किसान इसमें खाद भी दवाई की व्यवस्था कर दे, दवाई तो छोड़ो जरूरत नहीं, अगर खाद की जैसे अड़तीस में डाल रहे या शौकीन सा कोई किसान है, थमने का नहीं, थमने का नहीं, ऐसी वैरायटी है।
हम्म हम्म जी। नहीं समझने का।
और इतनी ज़बरदस्त इसका रंग हो जाता है काला, इतना सुंदर खेत लगता है, पत्तियां चौड़ी चौड़ी, काला रंग, मतलब कि बस पूछो ना, जैसा किसान चाहता है वैसा इसका गोला रहता है हमेशा।
हम्म। भाई जी मैंने भी इसके 140 के लगभग के खेत देखे लिकाड़ के, बहुत खतरनाक खेत जिसे बोल दें, बहुत वजन है इसमें।
देखे होंगे बिल्कुल। ये मैं क्या कह रहा, मैंने इसको मैंने इसको बिना दवाई बिना खाद के करने की कोशिश करी है, मगर भाई बीज ही बनाना हल्का ही चाहिए, ज़्यादा बहुत हैवी बीज नहीं चाहिए, बुआई में वो बढ़िया रहे, तो मुझे बहुत ही बढ़िया लगा जी ये।
हम्म हम्म। अब बीच में तो थोड़ा हल्का भी करा हाथ रखना पड़ा। जी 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 जी।
मैंने इतने तगड़े तगड़े खेत इसके देखे बहुत।
अजी तगड़े तगड़े अभी तो आवेंगे, अभी तो अभी तो चढ़ने शुरू हुए, अभी तो चढ़ने शुरू।
हाँ अभी तो चढ़ने शुरू हुए। अच्छा एक चीज़ मैं और कहूँ कि केवल इसके बारे में ये कहा गया कि भाई इसमें रेड रोट आने का खतरा है, इसलिए इसे हाँ
हाँ जी हाँ जी। इसकी इसके बारे में नहीं कहा गया, इसमें रेड रोड नहीं पता, ग्यारह ज़ीरो पंद्रह बताया रेड रोड, इसमें तो पता नहीं क्या पता मैं, इसमें तो कुछ रीजन ही नहीं पाता हूँ ना, इसमें तो कोई रीजन ही नहीं ठोस उनमें।
पंद्रह में, अच्छा। <laughs> अच्छा अच्छा हाँ मतलब एक वैरायटी दूसरे स्टेट में पास है, अर्ली में पास है, 380 में वे पहले से ही ले रहे उसे तीन सौ पिचहत्तर अस्सी में, है?
हाँ। हाँ जी। हम्म।
भाई वे मूर्ख थोड़ी है यार।
हम्म। और उसका सही बात है, उसका भी खुलासा कर दूँ, ग्यारह ज़ीरो पंद्रह में रेड रूट कहाँ दिखाऊँ मैं?
या वे चीनी मिल बेकार है। हाँ हाँ हाँ
बता दूँ? दो कुंटल संस्थान में लगा गया, उसमें दुनिया भर का रेड रूट लगा गया।
हाँ।
वैक्सीनेशन जिसे बोलते हैं, वैक्सीनेशन, इसकी रोग प्रतिरोधक क्षमता देखने खातर। दुगनी ले चार गुनी डोज डाल गया इसमें को हाँ रेड रूट आ गया इसमें। किसान के खेत में कहाँ चला गया? क्यों नहीं आ रहा खेत में?
खेत दिखाओ ना कोई, पंजाब में कोई खेत दिखा दो, या यहाँ दिखाओ कि भाई ये देखो रेड रोड के कारण ये
किसान के यहाँ दिखाओ हाँ जी। नहीं, ग्यारह ज़ीरो पंद्रह की बता रहा जी मैं तो भाई जी, उसकी भी वैरायटी वो भी शानदार है, ये भी गजबी वैरायटी से बोल दे परबल वैरायटी और किसान हित की है।
मैंने मैं ये कह रहा हूँ भाई, ज़बरदस्त चीज़ है।
भाई जी बताओ, जैविक में पॉसिबल है कि नहीं है?
बिल्कुल है जी, क्यों नहीं है?
क्योंकि रोग तो नहीं है इसमें टॉप बोरर है।
इसमें रोग नहीं है, खाद भी कम माँगता है बहुत।
अच्छा टॉप बोरर दिखा सच्ची बताइए
आज ही टॉप बोरर देख लो, पूरे खेत में नहीं मिलने का आपको। हालाँकि मैंने दो स्प्रे लगाई है रोहित इसमें।
भाइयों हाँ जी हाँ जी हाँ जी हाँ जी हाँ जी।
दो स्प्रे लगाई है, डर के कारण।
हम्म
मगा कभी खराब ना हो जा, दो स्प्रे ज़रूर लगाई है, लेकिन मैं कहता हूँ कि इतनी लगा के अगर खेत बन जाए, जब भी कोई दिक्कत नहीं है।
हम्म हम्म
ऐसा तो नहीं होने का बिल्कुल भाई खाद ना डालो या दवाई ना करो, हो जाएगी कोई चीज़, ऐसा तो पॉसिबल ही नहीं है।
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल।
लेकिन अगर नॉर्मल उस पर हो रहा तो बहुत बढ़िया बात है।
बहुत बढ़िया हो रहा। चलो थोड़ा सा आगे से भी खेत में दिखाऊँ। गन्ने की वैरायटी बचा लो।
इधर को चलो।
वैरायटी चलने वाली है, बहुत बढ़िया। भाई हम तो लगाएँगे और भाई जी भी लगावेंगे।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल भाई।
हम नहीं, हमें तो ऐसी वैरायटी चाहिए जो कम से कम लागत में हो जा। और ये डोबे जब जैसा बछड़े छुट रहे हैं ना, ऐसे किसान जंगल में टंकी टांग के रहा है, वो डब ठीक ना है।
बिल्कुल, ये
गलत तो नहीं कह रहा।
बिल्कुल
ऐसी तैसी कर रखी, अब पोगे बड़े फूटकार है भाई जी इसमें तो।
भाई पोके बहुत शानदार है, मोटाई बहुत ज़बरदस्त है, बहुत।
और देखो, ये भी स्वस्थ आ रहे हैं, बिल्कुल स्वस्थ जिसे बोल रहे देखो भाइयों, खेत में कोई सो दौरे पे खड़े सारे में घुमा रहे हैं आपको आज।
बहुत मोटाई है, बहुत।
ये देखो।
ये देखो, अभी भी जो है हाइट इसकी बिल्कुल नॉर्मल उस पर नौ के पास दस दस फुट के आसपास हो, नौ दस फुट हो रही।
हाँ जी हाँ जी।
और अभी तो जैसा इसका कलर है, ये दो तीन फुट और हाइट ले जाएगा अभी।
अच्छा एक चीज़ है भाई जी, ऊपर जाके कुछ फुलावट बढ़ती चल जाती, ऊपर जाके मोटाई चल रहा गोले पे।
हाँ। हाँ मोटाई है ऊपर ऊपर मोटाई है।
ये देखो ऊपर की तरफ़, ऊपर की तो कुछ हो रही है।
ऊपर मोटाई है। मैं क्या कह रहा रोहित भाई, गारंटी ले रहा मैं इसको कह रहा, वो दो आप।
देखो भाई जी हाँ जी हाँ जी।
अगर ढाई तीन किलो से गन्ना कम निकल जाए तो बता दियो।
नहीं लिगड़ने का भाई जी, इस तरह ही होगा।
निकले नहीं किसी कीमत पे भी।
अच्छा हमने अप्रैल में लगाया था, बताऊँ आपसे।
हाँ।
माना गिल्ली लग, गुल्ली लगाई थी, सिर्फ़ एक बार झोटे से जोता था, झोटो से चो।
हम्म।
फिर जुताई भी नहीं करी हमने उसकी। कुल मिलाकर राज्य खुशी में ठीक ठाक सही हो गया।
हाँ।
पर हम संतुष्ट है, रोक कुछ नहीं, कोई क्रोजन वगैरह, कोई छिंटा पिंटा स्प्रे, एक टंकी ना घास की कहीं की नहीं बढ़ी।
कुछ नहीं।
बाकी लगा मुझे यहाँ चलेगा, वैरायटी में दम है। अगर अच्छे से प्रॉपर थोड़ी देखभाल नॉर्मल भी कर रहा है ना तो तो भी एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी है जी गन्ना तो।
हाँ। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
तो भाइयों देखो गन्ना आपको मैंने दिखाई दिया, और दो दिन का सीड था,
हाँ दो दिन में पंजाब से जब आया बहुत।
थोड़ा लेट हुआ आयो, पर झकोड़े बहुत ज़ोर के ले रखे, बहुत बढ़िया वाला गोले से बोलते हैं।
और रुके नहीं, मैं कह रहा ठंड में भी रुके नहीं है वर्जा चाहे आप देख लेना, ये हरा है इसका गोला और धीरे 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 चलता ही रहेगा।
तो भाई जी नहीं रुकने का। इसकी एक चीज़ हो रहा है ना, मिच्योरिटी टाइम थोड़ा लेट हो, इसकी बढ़वार जब तक भी खेत में रुका रहेगा तब तक इसकी होती रहेगी, इसकी बढ़वार नहीं रुकेगी कैसे भी, ये तो मुझे भी जानकारी में है।
जब तक ये होती रहेगी। हाँ। हाँ रुकता नहीं है बिल्कुल भी।
तो भाई जी आपका बहुत बहुत धन्यवाद, सारी चीज़ें मैं लगभग क्लियर करने की कोशिश करी, आशा है वीडियो आपको ऐसे पसंद आई हुई। कृपया करके शेयर करिए वीडियो, लाइक करिए, कमेंट करिए। तो भाई जी आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद।
कोई पॉइंट रह गया हो तो भाई जी बता दीजिए अभी।
बस पॉइंट यही है कि भाई नई प्रजातियों में तो तेरह दो सौ पैंतीस ठीक से लगा और मुझे कोई सही नहीं लगी। ग्यारह ज़ीरो पंद्रह और इसको भी थोड़ा थोड़ा ज़रूर बोए, अपनी मील को भी समझावे कि भाई जब चीनी की मात्रा सही है तो बुआई करो और इसको भी ज़रूर बो मैं, किसान साथियों बढ़िया वैरायटी।
देखो हम्म हम्म बढ़िया वैरायटी है। और रही बात कोई नई वैरायटी अब है तो इतना कुछ टाइम के लिए ये भी लगाओ और वैज्ञानिकों को थोड़ा सा और टाइम मिले और अच्छी वैरायटी देंगे।
हाँ हाँ हाँ।
अभी हमारा करनाल संस्थान बैठा, कोई शानदार ही देगा, कुछ ना कुछ जब देगा।
बिल्कुल बिल्कुल। बिल्कुल।
और एक स्थिति खराब होने की भी है भाई जी, मैं लास्ट में कहता चलूँ, ये हद से ज़्यादा चीनी भरवा दी ना उन्होंने गन्नों में, हद से ज़्यादा चीनी भरवा दी।
हाँ सिर्फ़ उसी चीज़ पे ध्यान है।
Early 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 journal किसान भूल गया, रिकॉर्ड में से निकाल दिया जर्नल, ये मान लो बिल्कुल।
सिर्फ़ उसी चीज़ पे ध्यान है। सिर्फ़ उसी चीज़ पे ध्यान है।
कुछ मील तो जर्नल पे बिल्कुल मना ही कर रही, बिल्कुल बोना ही नहीं, बुआना ही नहीं, किसान को मना कर दे।
हाँ
तो हद से ज़्यादा चीनी रहना भी कीड़े को दोस्ता देना सही है नहीं जी?
हाँ। सही जी, बिल्कुल, जितनी ज़्यादा चीनी होगी, रोग भी उतना ही ज़्यादा आता चला जाएगा बीज में और उसकी वो जमाव की क्षमता घटती चली जाएगी।
बिल्कुल चली जाएगी। तो थोड़ा बहुत वहाँ भी फोकस होना चाहिए किसान का थोड़ा बहुत।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो भाई जी आपका धन्यवाद, नमस्कार भाई।